नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एम आर एजुकेशन यूट्यूब channel में। राजस्थान चिकित्सा विभाग के अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। देख सकते हैं आप, राजस्थान में छः निजी व पाँच सरकारी कॉलेज खुलेंगे, लेकिन मानदंड पूरे करना आवश्यक होगा। पूरी अपडेट देख लेते हैं दोस्तों। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। देश में 112, प्रदेश में 11 नए मेडिकल कॉलेज खुलेंगे। 11,200 सीटें इसके अंदर बढ़ने वाली है। पूरी जानकारी देख लेते हैं दोस्तों। देश भर में आगामी शैक्षणिक सत्र 2024-25 में 112 नए मेडिकल कॉलेज खुलेंगे। इनमें से जयपुर, जोधपुर, कोटा सहित 11 शहरों में नए कॉलेज खुलने वाले हैं। ये दोनों जो कॉलेज है दोस्तों, सरकारी और निजी दोनों रहने वाले हैं। आप इसके अंदर नाम देख सकते हैं। प्रदेश में ये छः प्राइवेट कॉलेज खुलेंगे। Dev medical college Jaipur, Geetanjali medical college, Vyas medical college, JIT medical college, Sudha medical college Kota. इस प्रकार से जो ये प्राइवेट कॉलेज है वो इनके नाम और प्रदेश के अंदर जो पांच सरकारी कॉलेज खुलने वाले हैं वो इसके अंदर आप नाम देख सकते हैं। इस प्रकार से जो एमबीबीएस करने वाले जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए सीटें भी बढ़ेगी। 2024-25 का जो नया सत्र है वो शुरू होने जा रहा है दोस्तों। इसके तरफ आप देख सकते हैं कि जो डॉक्टर्स हैं उनके लिए एक बड़ी सुविधा इसके अंदर आई है। अब घर बैठे करा सकेंगे पंजीकरण, यानी डॉक्टर अपने जो डिप्लोमा का जो पंजीकरण है वो पेपरलेस होने वाला है। पूरी जानकारी इसके अंदर देख लेते हैं दोस्तों। राजस्थान मेडिकल काउंसिलिंग में अब पंजीकरण ऑनलाइन एवं पेपरलेस होगा। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की अतिरिक्त मुख्य सचिव शुभ्रा सिंह ने शुक्रवार को राजस्थान मेडिकल काउंसिल जयपुर की समीक्षा बैठक में इस संबंध में निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि ऑनलाइन पंजीकरण पोर्टल अपडेट कर 1 अप्रैल 2024 से शुरू किया जाए। इसके अलावा काउंसिल में पंजीकृत चिकित्सक के विरुद्ध शिकायतों की जांच निर्धारित समय में पूर्ण की जाए तथा दोषी चिकित्सकों के विरुद्ध व्यावसायिक आचरण नियमों के तहत कार्रवाई कर उसे वेबसाइट पर अपलोड किया जाए। यानी दोस्तों, आपका जो डॉक्टर्स है वो इनका पंजीकरण ऑनलाइन पेपरलेस करवा सकते हैं। एक अप्रैल से ये अपडेट इसके अंदर जारी कर दी जाएगी। जो शुभ्रा सिंह है उनके आदेश पर ये जो प्रक्रिया है वो पूरी होने वाली है। पाँच साल के लिए होगा रजिस्ट्रेशन। इसके बाद सिंह ने कहा कि राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान आयोग नई दिल्ली की गाइडलाइन के अनुसार अब राजस्थान मेडिकल काउंसिल में भी चिकित्सकों का रजिस्ट्रेशन पाँच वर्ष के लिए होगा। रजिस्ट्रेशन अवधि पूर्ण होने से तीन माह पहले नवीकरण का संदेश भेजा जाएगा। यानी दोस्तों, जो पाँच साल का इसके अंदर समय निर्धारित किया गया है और आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो आप घर बैठे ऑनलाइन माध्यम से भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, प्रदेश यानी कि हम अपने राजस्थान के अंदर 11 नए मेडिकल कॉलेज खुलने वाले हैं, तो जो चिकित्सा विभाग के अभ्यर्थी हैं उनके लिए सरकारी नौकरी का भी अवसर बढ़ेगा और साथ ही साथ जो डॉक्टर्स के लिए पंजीकरण का माध्यम है वो भी पेपरलेस और ऑनलाइन होने जा रहा है। तो दोस्तों, चिकित्सा विभाग भर्ती को लेकर एक महत्वपूर्ण खबर थी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक जरूर कीजिए इसी प्रकार के लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।